आज हम अपने घर में पड़े बेकार सामान का मेकओवर करेंगे। तो ज़रूरी नहीं कि आपके पास भी बिल्कुल मेरे जैसा हो तो उस पर बना सकते हो। आपके पास कोई भी मटेरियल का, जैसे टीन का हो या प्लास्टिक का हो या ग्लास हो, तो उस पर भी आप इस तरह का डिज़ाइन बना सकते हैं। ये सिर्फ मैं आइडिया दे रही हूँ। आप अपने घर में जो भी सामान बेकार पड़ा हो उस पर बिल्कुल इसी तरह से या अपने हिसाब से और भी आइडिया लेकर बना सकते हो। तो ये मैंने पहला DIY बनाने के लिए, ये देखिए मेरे पास बेकार सा प्लास्टिक का मग था, उसको ले लिया है। इसको मैंने पहले मार्कर से देखिए इस तरह से डिज़ाइन करके यूज़ कर रही थी, पर वो भी बहुत पुराना हो गया, तो मैंने सोचा इसको भी अभी पेंट करके नया लुक दे देती हूँ। तो ये मैंने मस्टर्ड पेंट कर लिया है और मेरे जो वॉल का तो बचा हुआ है और आजकल मैं यही पेंट सब में यूज़ कर रही हूँ, तो इसी को मैंने इस पर भी लगा लिया था। और ऊपर जो देखिए मार्कर की हल्की डिज़ाइन दिख रही है, तो वहाँ पर मैं लेस लगा दूँगी। यहाँ पर मैंने सिंगल कोट किया था, तो अभी मैं लेस ये देखिए फेविकॉल से लगा कर और स्टिक कर दूँगी। और ये बिल्कुल आसान सा है, बच्चों वाला DIY है, कोई भी मुश्किल नहीं, कोई भी कर लेगा आसानी से। तो दोनों तरफ मैंने लेस लगा दिया है और लेस लगाने के बाद थोड़ा और अच्छा दिखने के लिए ये मेरे पास स्टिकर मैंने बीस रुपये का लाया था, तो इसमें देखिए इस तरह से ये निकल जाता है। तो इसकी चार पांच लाइन मेरी यूज़ हुई है, तो मैंने इस तरह से दोनों तरफ लगा दिया है। तो बहुत ही आसानी से देखिए पेंट कर कर और हमारा बेकार सा पुराना मग जो था उसका मेकओवर हो चुका है। तो बिल्कुल इसी तरह का मेकओवर आपके पास जो भी लेस अवेलेबल हो, जो भी डिज़ाइन हो, उस उससे अपने घर में जो भी वेस्ट मटेरियल हो उसका प्लास्टिक की बॉटल जो हो पानी की, उसको भी DIY कर सकते हो। तो और दूसरे DIY के लिए मैंने देखिए ये पेंट की डोल ले ली है। ये बहुत ही दिनों से मेरे पास पड़ी थी, तो मैंने सोचा आज इसका भी मेकओवर कर देती हूँ। तो इसको देखिए मैंने ऊपर से कट कर लिया है, जो हैंडल वाला भाग था उसको मैंने देखिए इस तरह से कट करके निकाल दिया है। और निकालने के बाद इस पर मैं, मेरे पास कुछ मिरर बहुत दिनों से पड़े हुए थे, देखिए काफ़ी पुराने भी हो गए हैं, तो मैंने इन्हीं को यूज़ कर लिया है। तो इसको स्टिक मैं पहले फेविकॉल से कर लूँगी। तो थोड़ा थिक लेयर मैंने लगाया है। और मैंने अभी तक wallputty में डायरेक्ट मिरर स्टिक करके यूज़ नहीं किया था, इसीलिए मैंने पहले फेविकॉल से स्टिक कर लिया है, ताकि मैं एक और DIY में आ, आ, आगे डायरेक्ट स्टिक करके भी देखूंगी कि उसका रिज़ल्ट क्या है। और फिलहाल मुझे wallputty का आइडिया नहीं था, तो मैंने पहले फेविकॉल से स्टिक कर दिया ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। और स्टिक करने के बाद मैं इसके ऊपर wallputty लगाऊंगी। तो ये मैंने यहाँ पर टूथपेस्ट, जो कॉलगेट जो हमारे पास टूथपेस्ट होते हैं ना, उनके ढक्कन लगा लिए हैं। जैसे कि मैं कोई चीज़ को तो फेंकना मुझे मेरे मुझसे फेंका ही नहीं जाता, तो मैं सब चीज़ को रख लेती हूँ। तो इस तरह से मेरे पास देखिए चार ढक्कन जमा हो गए थे, तो मैंने तीन ढक्कन से भी आप बना सकते हो, तो मैंने चारों ढक्कन को इस तरह से स्टिक कर दिया है। और ये हमारा लेग बिल्कुल आसानी से बन गया है।
और अब मैंने wallputty ले ली है। ये वही wallputty है जो मेरे दीवार पर जो हमने पेंट करवाया था और उसका बचा हुआ था घर का। आप इस तरह का मार्केट में जाके पैंतीस से पैंतालीस रुपये किलो आपको छोटे-छोटे एक किलो के पैकेट मिल जाएंगे और एक किलो से आप बहुत सारा DIY कर सकते हो। तो आप इस तरह का ले आइए और मेरे चैनल पे चेक कर लीजिए, बहुत सारे आपको wallputty के DIY भी मिल जाएंगे।
तो मैंने देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक पतला पेस्ट जैसा बना लिया है, जैसे कॉलगेट हमारा टूथपेस्ट होता है ना, उस तरह का पेस्ट बना लिया है। और इसको मैं लगा दूँगी पूरे में। तो जो मिरर में हमारी गैप है उसको भी फिल कर दूँगी और नीचे पूरे प्लास्टिक के कंटेनर में भी लगा दूँगी। तो हम चाहो तो डायरेक्ट प्लास्टिक के कंटेनर को पेंट करके भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस तरह का जैसे wallputty लगाने से क्या होता है, बिल्कुल सेरेमिक जैसा लगता है दिखने में। तो बस इस तरह से देखिए मैं उंगली से सीधा सीधा इस पर हल्का हल्का घुमा लूँगी, जिससे देखिए एक अलग तरह का टेक्सचर बनकर तैयार हो रहा है। और मिरर को जो ऊपर के जो मिरर है उसके बीच की गैप भी फिल कर दूँगी। तो इस तरह से मैंने कर लिया है। और पहले मैंने क्या सोचा था कि मैं इसी तरह से रहने दूँगी और इसके ऊपर ही पेंट कर लूँगी। और ऊपर देखिए मेरे पास एक डोरी पड़ी हुई थी, तो मैंने उसी उसको भी wallputty में डिप करके और ऊपर बॉर्डर की जैसा बना लिया है ताकि ये दिखने में और भी अच्छा लगे। तो आप wallputty का जैसे डो बनाकर भी इसके ऊपर लगा सकते हो, या तो इस तरह से रस्सी को किसी को wallputty में डीप कर कर और थोड़ा थिक लेयर लगाइए, जैसे पतला रहता है ना तो बाद में निकल जाता है, थोड़ा उस पर प्रेशर पड़ता है तो, तो थोड़ा थिक लगाइएगा। मेरा आखिर में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था, मैंने जो पतला लेयर लगाया था तो थोड़ा थिक ऊपर ज़रूर कर लीजिएगा आप। और मैं जो गलती करती हूँ वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि आप वो गलती ना करो। तो पहले मैंने क्या सोचा था कि मैं इसी तरह का रहने दूँगी और टेक्सचर, और बस इसको साफ़ करके मैं रख दूँगी। तो इसीलिए मैंने फिर जो मेरा, मेरा wallputty बचा वो मैंने इस वाले मग पर लगाकर और इस पर भी एक डिज़ाइन बना ली है, थोड़ा पतला लेयर लगाकर और देखिए फॉर्क लेकर और इस तरह से आप जो भी चाहो डिज़ाइन बना सकते हो। मेरे चैनल पर ऑलरेडी मैंने बहुत सारी डिज़ाइन शेयर की है, तो इसको बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। ज़रूरी नहीं कि आप बस एक बार कर दिए। देखिए इस तरह से ख़राब हो तो आप सीधा कर कर फिर से आधा घंटा तक लगभग ये गीला ही रहता है, तो इस तरह से सीधा कर कर और फिर से हम इस पर डिज़ाइन बना देंगे, एक दूसरे पे ओवरलैप हो जाए, कोई भी मुश्किल काम नहीं है। तो आप इस तरह से देखिए अपने हिसाब से जो अच्छी लगे वो डिज़ाइन बना सकते हो और बहुत ही आसानी से बन जाती है। और इसको लगाने के बाद ये होता है कि बिल्कुल ये दिखने में सेरेमिक लगता है। आपका जो ये प्लास्टिक का हो या कांच का जो मग हो तो वो बिल्कुल जैसे रेडीमेड होता है उस टाइप का इस पर फिनिशिंग आ जाती है। तो देखिए इस तरह से मैंने लकड़ी का थोड़ा डिज़ाइन देने की कोशिश की है। और अब मैंने इसके बाद मैंने सोचा चलो इसको भी थोड़ा डिज़ाइन चेंज कर दिया, मेरा मूड चेंज हो गया तो, तो मैंने इस तरह का डिज़ाइन बना लिया है और ये हमारा ड्राई हो चुका है। पर बनाने के बाद मुझे लग रहा था कि पहले वाला ही ज़्यादा बेटर था। और ये देखिए बस मेरा पूरा ड्राई हो गया है और इसको मैं ब्लैक पेंट कर लूँगी। तो ब्लैक यहाँ पर आप एक्रेलिक या ऑयल पेंट किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और एक्रेलिक पेंट आपको स्टेशनरी पे बहुत आसानी से मिल जाते हैं बीस रुपये में, और ऑयल पेंट आपको किसी भी पेंट की दुकान पर या हार्डवेयर में भी आपको छोटे छोटे डब्बे चालीस, पचास, साठ रुपये में मिल जाते हैं। तो आप उसको भी ख़रीद कर यूज़ कर सकते हो। तो ये पूरा मैंने ब्लैक पेंट कर लिया है और इसको मैं अच्छे से ड्राई करने के लिए रख दूँगी। और जब ड्राई हो जाएगा तो देखिए मैंने क्या किया है, सेलो टेप ले लिया है और इस तरह से तीन लाइन स्टिक कर ली है ताकि हमारी बॉर्डर जो हम पेंट करेंगे आगे, हाईलाइट करेंगे टेक्सचर को, तो वो अच्छे से आए इसीलिए। तो यहाँ पर मैंने देखिए ये ग्रीन कलर का एक्रेलिक मेटेलिक जो पेंट होता है वो ले लिया है और इससे थोड़ी शाइनिंग इफ़ेक्ट आती है। तो इसको बस मैं हल्का हल्का ले लूँगी, उंगली पर लगा लूँगी और बस इस तरह से घुमाते हुए जाऊँगी। तो पूरे में हमें अच्छे से इसको घुमाकर ब्लेंड कर देना है। तो इससे हमारे टेक्सचर खूब बहुत अच्छे से उभर कर और बहुत ही खूबसूरत लगने लगते हैं। तो इस तरह से ऊपर और नीचे की लाइन में करूँगी और बीच की लाइन में खाली रहने दूँगी। तो आप किसी भी कलर का इस्तेमाल कर सकते हो। और ये बहुत ही पेंट कम यूज़ होते हैं, मुश्किल से इसमें से फाइव परसेंट भी यूज़ नहीं होते होंगे, बहुत ही कम हमें यूज़ करना होता है इसमें। तो एक बार आप बॉटल लाते हो तो ये आपको छः महीना तक आराम से चल जाएगी, अगर मेरी तरह हमेशा DIY करते हो तो। तो ये देखिए ये मेरा पूरा बनकर, और अब मैंने क्या किया है, ये जो ऊपर जो कांच पे पेंट और wallputty लगी हुई थी थोड़ी, तो उसको मैंने छुरी से साफ़ कर लिया है। और अब मैं पोछे से अच्छे से कपड़े, भीगे हुए कपड़े से अच्छे से पोंछ लूँगी। तो और देखिए मैं पूरा पोंछ कर, और जो जहाँ जहाँ पर थोड़ा थोड़ा वाइट निकल गया है वहाँ पर मैं ब्लैक पेंट भी कर लिया है। तो ये देखिए मेरा पूरा इस तरह से बनकर तैयार हो गया है। लेकिन मुझे बनाने के बाद ये फील हो रहा है कि जो मैंने पहले डिज़ाइन करी थी सीधी सीधी और लाइट कलर मुझे कोई यूज़ करना चाहिए था। और अब मैंने देखिए ये आ, मग को भी पेंट कर लिया है ब्लैक, और इस पर मैंने हाईलाइट करने के लिए टेक्सचर को सिल्क सिल्वर कलर का मैं एक्रेलिक पेंट ले लिया है। और देखिए बस एक्रेलिक पेंट आप कोई भी जैसे आ, सिल्वर या कोई भी मेटेलिक पेंट लाते हो तो उससे हाईलाइट बहुत अच्छे हो जाते हैं, सारे ही कलर बहुत अच्छे लगते हैं। देखिए बिल्कुल इस तरह से एकदम थोड़ा सा हमारे उंगली पर लगाना है और इस तरह से घुमाते जाना है, तो इससे हमारे टेक्सचर उभर के भी आ जाएंगे और हमारे DIY की खूबसूरती बिल्कुल डबल हो जाती है। देखिए कितना खूबसूरत अब हम ये हमारा लग रहा है। तो बिल्कुल देखिए बेकार से कम मग का हमने बिल्कुल नया लुक दे दिया है। तो इस तरह से आप भी अपने घर में जो भी सामान हो उसको DIY कर सकते हो और रिसाइकल कर कर अपने घर को डेकोरेट भी कर सकते हो। तो बहुत ही कम खर्चे में आप ये सब DIY कर लोगे। और मेरे चैनल पे मैंने ऑलरेडी बहुत सारे DIY रखे हुए हैं जो आसान भी है और बहुत ही कम खर्च में बन जाएंगे। तो उम्मीद है ये सारे DIY भी आपको पसंद आए होंगे। और इसी तरह के वेस्ट मटेरियल के रीयूज़ के ideas मैं अपने चैनल पे देती रहती हूँ, तो उसके लिए भी like, share और subscribe कर दीजिए और घंटी को ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे नए video की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द पहुँच
मिल सके। Thank you so much for watching.